आज ही doubtnet app download करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology doubts का सफाया बस अपने question की photo खीचो बसे crop करो और तुरंत video solution पाओ download now इस question में हम इजे रखा है हमारे पर सिक light spring है meter scale है और एक known mass है अब हमें time period of oscillation निकालना है without using a clock तो सबसे पहले हम क्या करेंगे हम देखते है time period क्या होता है वो होता है two pi root m by k यहां हमें two pi मालूम है m मालूम है हमें basically निकालना क्या है k spring constant तो वह हम कैसे निकालेंगे हम spring को ceiling से suspend करेंगे और उसके एक end पर mass m लगा देंगे ठीक है अब मान लेते हैं initially spring जब mass m लगा था तो यहां थी ठीक है अब spring का दूसरा end यहां आ गया है तो extension यह मान लेते हैं यह k l हुआ तो हम जानते हैं अब equilibrium है body तो force due to spring जो होगा वो force due to force mg के बराबर होगा ठीक है तो mg is equals to k l l हम नाप लेंगे हमारे पास क्योंकि एक meter scale है तो हमारा k आ जागा mg by l ठीक है k हमारा आ गया तो हम time period के formula में k डालके time period निकल जागा हमारा यह हमारा अंतर होगा thank you अज ही डाउनलोड के डाउटने टाप यह वाट्साप कीजे अपने डाउट्स आट चार्सो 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 पर